हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे octal to hexadecimal conversion and hexadecimal to octal conversion. सबसे पहले हम पढ़ेंगे octal to hexadecimal conversion. Octal से हेक्सा में करने के लिए हमें सबसे पहले नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, है ना। तो ऑक्टल नंबर को अगर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए हमको चाहिए two step conversion. Two step conversion मतलब सबसे पहले हम ऑक्टल को बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद बाइनरी में कन्वर्ट होने के बाद बाइनरी नंबर को हम हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट कर लेंगे। सिमिलरली अगर हेक्साडेसिमल को ऑक्टल में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए भी हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हेक्सा नंबर को बाइनरी में चेंज करना होगा, फिर बाइनरी को हमें ऑक्टल में करना होगा, यानी यहाँ पे भी टू स्टेप कन्वर्जन की ज़रूरत होगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपको ये जो एरो है ये क्या है आपका बाय डायरेक्शनल है, एरो आपका बाय डायरेक्शनल है। इसका मतलब क्या हुआ कि ऑक्टल से हेक्सा में करने के लिए आपको बाइनरी में पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा नंबर को। सिमिलरली हेक्सा से ऑक्टल में करने के लिए आपको नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जैसे मैंने एग्जाम्पल ले लिया यहाँ पे 246.56 आपका ऑक्टल नंबर है जिसको मुझे बाइनरी में कन्वर्ट करना है, तो मैं क्या करूँगी, टू स्टेप कन्वर्जन यूज़ करूँगी। मतलब पहले इस ऑक्टल नंबर को मैं हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करूँगी, उसके बाद हेक्साडेसिमल को मैं बाइनरी में कन्वर्ट करूँगी। तो ये टू स्टेप प्रोसीजर मुझे चाहिए होगा, octal to hexa, then next step क्या होगा, हेक्साडेसिमल टू बाइनरी। तो सबसे पहले हम इस ऑक्टल नंबर को बाइनरी में चेंज करते हैं। हमें क्या करना होगा, जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था, अगर ऑक्टल नंबर को बाइनरी में चेंज करना है तो ऑक्टल की हर डिजिट को बाइनरी के थ्री बिट में कोड करना होगा, है ना। तो अगर सिक्स है तो उसको आप बाइनरी में क्या लिखेंगे, अगर ये ऑक्टल का सिक्स है तो इसको आप बाइनरी में लिखेंगे वन वन ज़ीरो। ठीक है, अगर ऑक्टल का फोर है तो ये बाइनरी का हो जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो, और ऑक्टल का टू है तो ये बाइनरी का हो जाएगा ज़ीरो वन ज़ीरो। मतलब ऑक्टल की हर बिट को हमने बाइनरी की थ्री, ऑक्टल की हर डिजिट को हमने बाइनरी के थ्री बिट में कोड कर दिया। ठीक है, उसके बाद डेसिमल पॉइंट, ये आपका फाइव है, है ना, तो ये क्या हो जाएगा आपका बाइनरी में वन ज़ीरो वन। वैसे सिक्स क्या हो जाएगा बाइनरी में वन वन ज़ीरो। तो two forty six point five six का बाइनरी मैंने लिख लिया है।
है ना? ये आपका पहला स्टेप हो गया। आपने क्या किया पहले स्टेप में? अपने ऑक्टल नंबर को बाइनरी में चेंज कर दिया, ठीक है? सेकंड स्टेप क्या होगा आपका? नेक्स्ट स्टेप क्या होगा आपका? आप क्या करेंगे, इस बाइनरी को हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। और हमें पता है कि बाइनरी को अगर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, बाइनरी के चार चार बिट को कंबाइन करना पड़ेगा, है ना। बाइनरी की चार चार बिट को आपको कंबाइन करना पड़ेगा और अगर चार बिट आपकी कंबाइन नहीं हो रही है तो हमें एक्स्ट्रा ज़ीरो ऐड करने पड़ेंगे। जैसे ये ज़ीरो अकेला था तो हमने यहाँ पे तीन ज़ीरो एक्स्ट्रा इंसर्ट कर दिए एक्सट्रीम लेफ्ट में, ताकि चार बिट का कॉम्बिनेशन बन सके, है ना। इस पॉइंट के राइट में भी हम लोग क्या करेंगे, चार चार बिट कंबाइन करेंगे और जहाँ चार बिट नहीं हो रही है वहाँ पे उतने ज़ीरो इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। चार चार बिट कंबाइन करने के बाद हम क्या करेंगे, हर कॉम्बिनेशन का डेसिमल इक्विवेलेंट लिख देंगे, ठीक है। जैसे ये हो गया आपका ज़ीरो वन वन ज़ीरो, तो ज़ीरो वन वन ज़ीरो क्या हो गया भाई, सिक्स हो गया। ये हो गया आपका one zero one zero, one zero one zero क्या होता है, टेन होता है डेसिमल का। ज़ीरो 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 तो ज़ीरो ही हो गया, ठीक है। वन ज़ीरो वन वन क्या होता है, इलेवन होता है, है ना। वैसे ही वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, है ना, ये क्या हो गया आपका, एट हो गया। ये तो आपका डेसिमल में आ गया, लेकिन हमको चाहिए हेक्साडेसिमल, तो क्या करेंगे, है डेसिमल का सिक्स हेक्साडेसिमल में भी सिक्स होता है, डेसिमल का टेन टेन हेक्साडेसिमल में क्या होता है, ए होता है, ज़ीरो तो ज़ीरो ही होगा। वैसे डेसिमल का इलेवन हेक्साडेसिमल में क्या होता है, बी होता है। डेसिमल का एट हेक्साडेसिमल में क्या होता है, एट ही होता है। तो ये हमारा आंसर आ गया क्या, A six point five eight. Answer क्या आया आपका, A six point B eight, A six point B eight किसमें, हेक्साडेसिमल बेस में आपका आंसर आ गया, है ना। तो सिंपल आपने क्या किया, two step conversion procedure use किया। सबसे पहले ऑक्टल को बाइनरी में चेंज करेंगे, देन बाइनरी को हेक्साडेसिमल में चेंज करेंगे। सिमिलरली अगर हमको हेक्साडेसिमल से ऑक्टल में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, सबसे पहले हेक्सा से हम क्या करेंगे, बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे, पहला स्टेप हो जाएगा आपका। देन बाइनरी से हम ऑक्टल में कन्वर्ट करेंगे, ये आपका सेकंड स्टेप हो जाएगा। मतलब यहाँ पे भी आपको टू स्टेप कन्वर्जन की ज़रूरत होगी, है ना। तो हम हेक्साडेसिमल का एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने एग्जाम्पल ले लिया है हेक्साडेसिमल का, A zero four B point two C hexadecimal है, मुझे ऑक्टल में करना है। क्या करूँगी, टू स्टेप प्रोसीजर अपनाऊंगी। सबसे पहले इस हेक्साडेसिमल नंबर को मैं बाइनरी में कन्वर्ट करूंगी, पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या होगा, इस बाइनरी से मैं करूंगी ऑक्टल में कन्वर्ट, ठीक है। सबसे पहले हम इस नंबर को बाइनरी में चेंज करते हैं। तो बाइनरी में कैसे, तो मैंने क्या किया, हेक्साडेसिमल नंबर ले लिया है A zero four B point two C. इसको मुझे ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, लेकिन टू स्टेप प्रोसीजर यूज़ करना है। पहले स्टेप में मैं इसको बाइनरी में चेंज करूँगी, ठीक है। तो बी क्या हो गया आपका, बाइनरी में बी क्या हो जाता है, वन ज़ीरो वन वन, चार बिट में लिखना है मुझे, है ना। फोर क्या हो जाएगा आपका, वन ज़ीरो ज़ीरो होता है, लेकिन चार बिट में क्या हो जाएगा, zero one zero zero. Zero क्या होगा चार बिट में, ज़ीरो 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 ज़ीरो, ठीक है। ए यानी कि टेन, तो टेन क्या होता है बाइनरी में, वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। टू क्या होता है, वन ज़ीरो होता है, लेकिन चार बिट में zero zero one zero. C क्या होता है, ट्वेल्व होता है, क्या हो जाएगा, वन वन ज़ीरो ज़ीरो। तो ये हेक्सा का बाइनरी आ गया। अगर आपको नहीं आता है तो मेरे प्रीवियस वीडियोस को देखिएगा, है ना। हेक्सा से बाइनरी, बाइनरी से ऑक्टल, ये सब मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। अब इसको किसमें कन्वर्ट करना है आपको, ऑक्टल में कन्वर्ट करना है। बाइनरी से ऑक्टल में कन्वर्ट करने का क्या प्रोसीजर होता है, बाइनरी के हर तीन डिजिट, तीन बिट को हम क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे। बाइनरी के हर तीन बिट को हम कंबाइन कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपके पास तीन बिट नहीं है तो आप उतने ज़ीरो इंसर्ट कर देंगे, है ना। तीन बिट नहीं थी, एक ही थी, तो मैंने दो ज़ीरो इंसर्ट कर दिया। वैसे यहाँ पे पॉइंट के राइट में मैं तीन तीन बिट कंबाइन कर लेती हूँ, है ना। तीन बिट कंप्लीट नहीं हो पा रही है, दो ही है, तो एक ज़ीरो में इंसर्ट कर देती हूँ एक्सट्रीम राइट में, ठीक है। फिर ये जो तीन तीन बिट मैंने कंबाइन की थी, इसका मैं क्या करूँगी, ऑक्टल इक्विवेलेंट या फिर कहूँगी कि डेसिमल इक्विवेलेंट में लिख लूँगी, है ना, क्योंकि ज़ीरो से सेवन तक डेसिमल और ऑक्टल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो ज़ीरो वन वन क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। वैसे ये तीन बिट को मिला के लिख लेती हूँ, ज़ीरो ज़ीरो वन क्या हो जाएगा, वन ही होगा, ठीक है। इन तीन बिट को मिलाती हूँ तो ज़ीरो ज़ीरो वन क्या होगा, वन ही होगा। ये तीन बिट है, ज़ीरो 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 ही होगा भाई। ये क्या है, ज़ीरो वन ज़ीरो मतलब कि टू होगा, ज़ीरो ज़ीरो वन मतलब कि वन होगा, ठीक है। पॉइंट लगा दूंगी। ज़ीरो ज़ीरो वन क्या होगा, वन होगा। ज़ीरो वन वन क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। ज़ीरो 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 क्या होगा, ज़ीरो होगा, ठीक है। तो ये क्या आ गया आपका, ऑक्टल में आपका आंसर आ गया। तो ये zero four B point two C hexa का क्या हो गया, one two zero one one three point one three zero octal में कन्वर्ट हो गया। Very simple.